हेलो स्टूडेंट्स, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है कि in the following common emitter configuration, ठीक है, common emitter कॉन्फ़िगरेशन है, NPN transistor लगा हुआ है, करंट गेन है 100, output voltage of the amplifier will be. अब ये आउटपुट वोल्टेज हमें यहाँ पे निकाल करके बताना है, ठीक है। देखिए आप ऐसा समझिए कि यहाँ पर अगर हम लोग को निकालना है, सपोज करिए कि वोल्टेज गेन क्या होता है, ठीक है, वोल्टेज गेन क्या होता है, तो वोल्टेज गेन जो होता है वो होता है output voltage by input voltage, ठीक है, output voltage by input voltage. अब यहाँ पर, अ, सिंपली ये फॉर्मूला तो है, साथ ही साथ आपने ओम्स लॉ भी पढ़ा होगा, उसमें पढ़ा होगा V equals to I R, तो उसको वोल्टेज इक्वल टू हम लोग पढ़ते हैं करंट इनटू रेजिस्टेंस। ये फॉर्मूला हमने V equals to I R Ohm's law में पढ़ा था, तो इसी को यूज़ यहाँ पे किया जाता है इस तरह से कि ये वोल्टेज के जगह वोल्टेज गेन, करंट के जगह करंट गेन और रेजिस्टेंस के जगह रेजिस्टेंस गेन, इसको यूज़ करेंगे। तो आप देखिए वोल्टेज गेन का मतलब क्या है, voltage output by voltage input. Current gain का मतलब क्या होगा, करंट गेन का मतलब ये नहीं लिखना है कि current output by current input, यहाँ पर करंट गेन गिवन है तो आप उसको डायरेक्टली बीटा लिखो ना, वो तो गिवन है ना, बीटा दिया हुआ है, इनटू रेजिस्टेंस गेन। अब ये रेजिस्टेंस गेन देखिए क्या होगा, तो resistance output by resistance input. अब यहाँ पर आप देखिए कि निकालना क्या आपको, आउटपुट वोल्टेज मतलब वी ओ निकालना है, तो वी ओ इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, beta into R O by R I into V I. अब देखिए बीटा 100 है, आर आउटपुट, देखिए आउटपुट में जो रेजिस्टेंस है वो ये है, इनपुट में जो रेजिस्टेंस है वो ये है, तो आउटपुट रेजिस्टेंस हो जाएगा 10 और इनपुट रेजिस्टेंस हो जाएगा 1। अब इनपुट वोल्टेज ये वाला यहाँ देखिए 1 मिली वोल्ट, मिली वोल्ट का मतलब हो गया ten to the power minus three volt, ठीक है। अब देखिए ये 2 और 1 3 0 और यहाँ 3 का पावर माइनस थ्री, तो पूरा मिल के 1 वोल्ट हो जाएगा। तो वोल्टेज आउटपुट जो होगा वो 1 वोल्ट यहाँ पे आएगा। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। Thank you so much for watching.